तो भाई SOL के स्टूडेंट्स के रिजल्ट के रिगार्डिंग बहुत सारे डाउट आ रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप सब क्लियर करने की कोशिश करता हूँ। पहला डाउट भाई बच्चों का यही आ रहा है कि बीए प्रोग्राम का रिजल्ट कब तक आएगा। तो देखो भाई इसके रिगार्डिंग SOL की तरफ से हमारे पास कोई भी क्लियर न्यूज़ नहीं है, ठीक है। तो प्लीज़ आप पेशेंस बना के रखिए, जब भी रिजल्ट आएगा आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। कोई भी एक्सपेक्टेड मंथ नहीं है, कोई भी एक्सपेक्टेड डेट नहीं है, ठीक है। I hope कि जल्दी आ जाएगा, जब भी आएगा इन्फॉर्म कर देंगे हम आपको वीडियो के थ्रू, ठीक है। बात करते हैं भाई यहाँ पे सेकंड डाउट की। सेकंड डाउट भाई बच्चों का ये आ रहा है कि भाई हमारा रिज़ल्ट तो आ गया है थर्ड सेमेस्टर का या फिफ्थ सेमेस्टर का रिज़ल्ट तो आ गया, बट उसमें AB आ रहा है या ER आ रहा है। तो भाई पहले AB वाला केस देखते हैं। थर्ड सेमेस्टर में और फिफ्थ सेमेस्टर में अगर आपका किसी सब्जेक्ट में AB आ गया, यानी कि AB का मतलब होता है कि भाई आप एबसेंट हो, आपने वो पेपर नहीं दिया, और जबकि आपने वो पेपर दिया है, आपके पास प्रूफ भी है, आपके पास पोर्टल पे जो मेल वगैरह आता है, पोर्टल का स्क्रीनशॉट वगैरह है, और जो आपने अपना अगर मेल के थ्रू सेंड करा था तो वो सब प्रूफ है आपके पास, और फिर भी आपका AB दे दिया, ठीक है। तो भाई आप लोगों को क्या करना है, कुछ नहीं करना, सिंपल सा प्रोसेस है। SOL office पहुंच जाना, अपने वो सारे प्रूफ लेके, और वहाँ पे जाके बता देना, देखो भाई हमने एग्ज़ाम दिया था, प्रूफ ये रहा हमारे पास, और यहाँ पे रिज़ल्ट में हमारा एबसेंट शो कर दिया गया। तो वो आपसे भाई एक एप्लीकेशन लिखवाएंगे एंड then आपका जो रिज़ल्ट होगा वो कुछ टाइम बाद जो है वो ठीक हो जाएगा, ऑटोमेटिक आपका ठीक हो जाएगा, ठीक है। फिर आपको कोई टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो भाई जब भी जाओ आप पहुंच जाइएगा अपना सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह लेके, अपने सारे प्रूफ लेके, और वहाँ पे जाओगे तो थोड़ी स्ट्रिक्टली बात करना, पोलाइटली बात करोगे तो आपका काम नहीं होगा, ठीक है। बात करते हैं भाई यहाँ पे ER वाले केस की। तो भाई थर्ड सेमेस्टर में और फिफ्थ सेमेस्टर में अगर किसी बच्चे का ER आ गया है भाई किसी सब्जेक्ट में, या सारे सब्जेक्ट में, या एक सब्जेक्ट में, या दो सब्जेक्ट में, किसी में भी आ गया हो ER, तो ER का मतलब होता है भाई एसेंशियल रिपीट, यानी कि आपकी सिंपल भाषा में बोले तो बैक आ गई है कम नंबरों की वजह से, ठीक है। इसका क्या सॉल्यूशन है भाई, इसका सॉल्यूशन इतना ही है, आपको दोबारा पेपर देना पड़ेगा। अब ये दोबारा पेपर कब होगा, तो देखो भाई थर्ड सेमेस्टर में अगर किसी का ER है तो इसका होगा फिफ्थ सेमेस्टर के साथ आपका दोबारा पेपर। फिफ्थ सेमेस्टर के जब आप एग्ज़ाम दोगे तो उसी के साथ थर्ड सेमेस्टर के भी आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा ER वाला, ठीक है। इसी टाइप से जो स्टूडेंट्स फिफ्थ सेमेस्टर का ER आया है किसी स्टूडेंट्स का, तो भाई उनका 2022 में नवंबर दिसंबर में होंगे एग्ज़ाम फिफ्थ सेमेस्टर के, तो उसमें आप दे दीजिएगा। जब ये थर्ड सेमेस्टर वाले फिफ्थ सेमेस्टर के साथ देंगे तभी आपका ये फिफ्थ सेमेस्टर में इन लोगों के साथ होगा। क्लियर हो गई बात। अब भाई यहाँ पे बच्चे ये भी पूछते हैं कि ये ER वाले एग्ज़ाम के लिए कोई फ़ीस वगैरह भी देनी पड़ती है क्या? तो हाँ भाई बिल्कुल फ़ीस देनी पड़ती है आपको। फ़ीस जो हो गया आपको 200 से 400 के आसपास हो सकती है, ठीक है ना। 200 से आपकी 400 के पास आसपास फीस हो सकती है एक सब्जेक्ट की। क्लियर हो गई बात ये भी। अब भाई यहाँ पे बच्चे ये पूछते हैं कि इसका कोई फॉर्म वगैरह भी भरना पड़ता है, तो देखो भाई जो सब्जेक्ट वाला फॉर्म होता है उसी में इस चीज़ का ऑप्शन दिया गया होता है, ठीक है ना। नीचे की तरफ ऑप्शन देते हैं जो सब्जेक्ट फिलअप करते हो ना, जैसे कि आप थर्ड सेमेस्टर वाले स्टूडेंट्स हैं, जहाँ आगे चल के फिफ्थ सेमेस्टर में आएंगे तो फिफ्थ सेमेस्टर के इन्हें सब्जेक्ट तो सेलेक्ट करने होंगे, तो भाई इस सब्जेक्ट सेलेक्ट करने वाले फॉर्म में ही इन्हें ऑप्शन मिलेगा, ठीक है ना, इम्प्रूवमेंट का एक सेक्शन बना होगा, उसमें ये आपका सब्जेक्ट शो रहा होगा, तो उस पर टिक कर दीजिएगा and then form fill up कर दीजिएगा, तो फिर आप एलिजिबल हो जाओगे इस एग्जाम को देने के लिए। बस इतना सब प्रोसेस आपको फॉलो करना और कुछ भी नहीं है, ठीक है। I hope कि आपको वीडियो जो है इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।